पाँ कुछ तो- अजो लोग यह बोलते हैं कि इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन में कोई घपला नहीं हो सकता उसमें कोई बाइयस नहीं हो सकती वो निश्बक्स रूप से काम करती है उन लोगों के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि ये इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन जो मैंने बनाई है इसमें आप किसने भी तरह की कैसी भी तरह की आप वोटिंग कर लीजिए आज में मॉक टेस्ट करिए डेमो करिए कुछ भी करिए लेकिन फाइनली जब आप इसका रिजल्ट देखोगे भले ही आप इसको आफ करके इसका पावर आफ करके आप इसको स्ट्रॉंग रूम में या कहीं पर भी इसको रख दीजिए उसके बाद भी इसका जो रिजल्ट है वो आपको बदला हुआ मिलेगा मैं चैलेंज करता हूँ जितने भी टेक्निकल संस्थाएं हैं या फिर जो टेक्निकल लोग हैं जो ये बोलते हैं कि वोटिंग मशीन में घपला नहीं हो सकता है ये बिल्कुल निस्पर बटन दबाएंगे आपको ये भी दिखाए देगी कि आपने किसका बटन दबाया है आप कोई भी बटन दबाईए मतदाता को दिखेगा कि मशीन बिल्कुल ठीक काम कर रही है मैं जिस पार्टी का बटन दबा रहा हूँ वोई पार्टी इसमें नजार आ रही है ठीक है देखिए देखने कोई बोल सकता है कि मशीन ठीक काम नहीं कर रही है जो पार्टी का बटन दबा रहा हूँ वोई पार्टी इसमें दीख रही है और जब आम में इसमें रिजल्ट देखते हैं, वो रिजल्ट कैसे बदल गया? हालग कि मैंने मशीन को पावर आफ करके भी रख दिया था, उसके बाद भी ये मशीन जब मैंने दूसरी टाइम को मशीन को आन किया, रिजल्ट बदला हुआ मिला. ऐसा कैसे सम्भव है? जो मशीन होती है उसमें सब चीज संभव है आप जैसा उसमें सौफ़वेर लिख दोगे ये मशीन वैसे ही काम करी कि दोस्तों और मैं आम मंत्रित करता हूं सबी लोगों को आप आओ इसमें डैमू लेके देखिए और आपको पूरा विस्वास हो जाएगा कि जो इलेक्टोन बदल देगी ये मैं आपको पूरूफ के साथ बोल रहा हूं ये इसका जेता जाक्ता एक पूरूफ है आप इस पर टेस्टिंग कर सकते हैं ठीक है तो फ्रेंड्स मैं सभी लोगों को आमांतिरत करता हूं और जो भी दिन को भी शंका है कि ये इस तरी के मशीन नहीं बन सकत है मैंने इसको 15 या 20 दिन में लगातर महनत करके बनाया है आज मैं थोड़ा सब थोड़ा लेट हो गया इसको बनाने में को कि मेरे पास समय नहीं था तो लेकिन फिर भी मैंने इसको दिल लिल्दी मशीन बनाया कि लेकर लेकिन अब थोड़ा दिर में रिजल्ट आ जाएगा लेकिन फिर भी लोगों को ये बताना जरूरी है कि electric voting machine का चुनावों में उप्योग बहुत ही मतलब संधे वाला होता है इस पर विश्वाफ नहीं किया जा सकता है सबसे अच्छा ballot paper होता है electric voting machine का जो result है उस पर विश्वाफ नहीं किया जा सकता है किसी भी एंगल से मैं ये चैलेंज करता हूँ और चैलेंज के साथ मुझे पूरा confidence है अपने उपर कि ये machine जो भी आप इसको testing करके देखना चाहते हो आप देखिए अगर आपने मुझे गलत प्रूव कर दिया कि नहीं ये machine गलत है ये machine नहीं बन सकती है तो मैं उनको चैलेंज करता हूँ कि आप मेरे को कुछ भी दन दे जीजिए मेरे को कुछ भी punishment दे जीजिए ठीक है मैं उसको accept करूँगा लेकिन मैं ये accept नहीं कर सकता कि electric voting machine जो electronics और software में चलती है वो machine unbived तरीके से काम कर सकते है मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं मान सकता machine में जैसा हम चाहें वैसा काम कर सकती है ये electronic और software का है software में हम जो लिख देंगे वो वैसा काम करेगी और रही advanced technology की बात इसका तो ये आप circuit देख रहे हैं ना ये processing unit है इसके अंदर RTC real time clock लगा हुआ है जो machine में time चलता रहता है इस machine के अंदर आप इसको बंद भी कर दोगे ना फिर भी time चलता रहता है और जब आप इसको counting के लिए जब दुबारा चलाओगे तो वो पूरा result को बदल देगी ठीक है दोस्तो तो मैं आपसे प्रार्षना करता हूँ कि आप इस बात को भूल जाएए कि electric voting machine जो होती है वो निश्वक सुरूप से काम कर सकती है ये electronic का एक तरे का electronic device है और ये बिल्कुल वैसे काम कर सकता है जैसे हम चाहते हैं तो ठीक है दोस्तो टेक्नोलोजी को जानिए सचेत रहिए और चीजों को समझिए